राहुल तुम्हें अंगूरों के अंदर कुछ जाता ही बचन नहीं लग रहा हैं। राहुल ये अंगूर तो उठाए नहीं जा रहा हैं अपना लोगों से इने लेकर चला तक नहीं जा रहा हैं। लेकिन समझ में नहीं आता राहूल तुमने मैंने मिलके अंगूर की खेती की दी। लेकिन अपने एक अंगूर की पेड़ पर इतना बड़ा अंगूर आया है। इसे मंडी में ले जाकर बेचेंगे अपना लोग ये तो बहुत रुपे का पिकेगा। अरे मोधी जी ऐसी अंगूर बेचने की होती है, इन बड़े अंगूरों का अपना लोग बीच बनायेंगे और अगले साल इनःे अंगूरों के बीच से दूसरे अंगूर उखाएंगे। लेकिन मोधी जी समझ में नहीं आ रहा है इतनी बड़े अंगूर ये अपने पेड में हो कैसे गए अरे मोधी जी ये देखो सामने से कोई चले आ रहे हैं इनसे सामने टकरा मत जाना बहुत बचन हैं अंगूर में सही से कतम रखो अरे बाइस आप कहा चले आ रहे हो एक तो इन अंगूरों को लेकर चलना बड़ा मुस्गिल है और आप सामने चले आ रहे हो अरे मोधी जी आप रास्ते में मिल गए आपका नाम पूस्ते पूस्ते आया हूँ अरे पूरे सहर में आपके अंगूरों के ही चर्चि हैं हमने सुना है आपके बगीचियों में बहुत बड़े-बड़े अंगूर की पैदाबार हुई है अरे क्या हमारे सहर तक चर्चिय हो गए भाइस आप ये देखो यही अंगूर हैं जिसे हम ले जा रहे हैं कंदे पर रखकर इतने बड़े-बड़े अंगूरों की पैदाबार हुई है हमारे बगीचों में तो भाईसाब क्या आप सहर से आए हूँ हाँ मोदी जी मुझे तो आपका नाम भी पता है मैं आपका नाम पूस्ते-पूस्ते यहां तक आया हूँ चारों तरफ एरिये में आपी का नाम है कि आपके यहां पर बहुत बड़े-बड़े अंगूरों की पैदाबार हुई है एक-एक अंगूर तरबूच के बराबर है और मैं देख भी रहा हूँ एक अंगूर का गुच्छा आप लगड़ी में बांद के ले जा रहे हो बो भी दो लोग भाई साब दो लोग इसलिए ले जा रहे है एक आदमी से यह अंगूर जाता भी नहीं इसमें कम से कम तीन कॉंटल बजन होगा राहूल अपना तुम मसूर होग है चारो तरफ हमने अंगूर की चर्चे हो रहे है अरे मोधी जी राहूल रुक जाओ रुक जाओ एक अंगूर मुझे कुना देतो कितने रुपए का बेच रहे हो अगले सहसी कहसे तुम्हें अंगूर देते तुमने भी तो अंगूर की खेती की है इसका मतलब आप हमारे अंगूर गरीदने के लिए आयो अरे अंगूर भाई साब हम नहीं बेचेंगे इन अंगूरों को हम घर बैट के आराम से काट के गाएंगे एक अंगूर को तरबूझ के तरह काट के गाएंगे और भाई लोगो वीडियो को लेकरो चैनल को सब्सक्राब करो